तो आज मैं बात करूंगी दस ऐसे नास्टे ऐसे फूड के बारे में जो के आपकी वेट लॉस जर्नी में बहुत ज्यादा कार गरें तो आपको कैसे लेना है क्या टाइमिंग और क्या उनके फाइदे हैं जो वेट लॉस जर्नी में बहुत जादा इफेक्टिव हैं यही सब तो वीडियो में बढ़ते हैं आगे सो वो दस नास्टे कौन-कौन से हैं पहले मैं उन्हें बता देती हूं तो सबसे पहले आप डेली आठ बुझे से ग्यारे बजे के बीच में आप अपना नास्टा कर सकते हैं वह बहुत ही इफेक्टिव टाइम होता है वैसे तो एट औ आप ओड ले सकते हैं आप ब्राउन ब्रेड ले सकते हैं आप एग ले सकते हैं आप सेब ले सकते हैं आप बदाम ले सकते हैं आप कॉफी ले सकते हैं आप दलिया ले सकते हैं आप नीबू जो कि सुबह उठने के बाद तुरंट ले सकते हैं आप बैरी ले सकते हैं यह सार तो यह भूब नहीं लगने देते हैं इसमें बहुत ज्यादा मात्रा में फाइवर होता है यह आपकी वेट लॉज जर्नी को बहुत ज्यादा एफैक्टिव बना देते हैं क्योंकि आप पहला नास्ता जब बौडी में जाता है सबसे ज्यादा लगता है और फाइवर भरपू मात्रा में और आपकी जो भूख लगने वाली जो चीजें हैं बॉडी की जो नीड है वो कम कर देती है जब हमें भूख कम लगती है तो हम ज्यादा खाना नहीं खाते हैं ज्यादा खाना नहीं खाते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर ज्यादा कैलरीज नहीं जाती है सारा जो नहीं होती पाती हम अतना काम करें हमारे सिटिंग की जोब है तो आफ में बढ़ रहे हैं तो सिच्वेशन में चाहिप करते हैं और कम हम निकालते हैं जैसे ज्यादा हम कुछ कर नहीं पाते उस सिचुएशन में हमारा वेट बहुत जादा बढ़ जाता है उस सिचुएशन में यह सारे नास्ते आपके वेट को कंट्रॉल करते हैं तो आप ऐसा रुटीन ली करेंगे तो दो तीन महीने में आप अपना वेट जितना मर्जी चाहते हैं उतना कम कर सकते हैं इसके साथ साथ आपको एक चीज और करनी है आप अपना बिल्कुल रुटीन बना लेजिए मौनिंग में यह नास्ता नाइट में कुछ नहीं खाईए और इबनिंग में आप मैक्सिमम टू मैक्सिमम थाउजिंड या तू आपका वेट लोज कितनी आसानी सोगता है तो बाई बाई लव यू टेक एर थैंक यू सो मच गाई बाई